Hello friends, welcome to Veena Agarwal kitchen. आज की रेसिपी में हमने जिस इंग्रेडिएंट का यूज़ किया है, वह बच्चों का वज़न बढ़ाने के लिए बहुत ही फ़ेमस है। यह बच्चों को हेल्दी weight gain करने में बहुत हेल्प करता है। हेल्दी weight gain इसलिए क्योंकि इसमें फ़ैट नहीं होता है। इसे आप एट मंथ से लेकर थ्री इयर्स तक के बच्चों को breakfast, lunch, evening snacks, dinner कभी भी खिला सकते हैं। साथ ही यह बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए एक कुकर को गर्म कर लेंगे। इसमें आधा चम्मच के करीब घी ऐड करेंगे। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा, इसमें थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे। थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे। हींग ऐड करने से बच्चे का डाइजेशन ठीक रहता है तो ज़रूर ऐड करें। इसमें तीन से चार करी पत्ता ऐड करेंगे। इसको हल्का सा सौटे करेंगे। इसमें एक लहसुन की कली को बारीक काट कर ऐड करेंगे या ऑप्शनल है, अगर आप यूज़ करते हैं तो ऐड करें, नहीं तो ना डालें। इसको हल्का सा भूनेंगे। एक छोटा आलू लिया है, इसका छिलका निकाल देंगे और छोटा छोटा काट लेंगे। कटे हुए आलू को कुकर में डाल देंगे। एक गाजर ली है, इसका भी छिलका निकाल देंगे और छोटा छोटा काट लेंगे। आप गाजर की जगह किसी भी वेजिटेबल का यूज़ कर सकते हैं। अब कटी हुई गाजर को कुकर में ऐड कर देंगे। थोड़ी सी मटर के दाने लिए हैं, आप फ्रेश मटर या फ्रोज़न किसी भी तरीके का मटर यूज़ कर सकते हैं। इसको भी कुकर में ऐड कर देंगे। इन सबको एक मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। अब इसमें दो चम्मच साबूदाना ऐड करेंगे, जिसको कि अच्छे से धो लिया था और चार घंटों के लिए सोक करके रख दिया था। इसमें एक गिलास के करीब पानी ऐड करेंगे। हल्का सा नमक ऐड करेंगे। अगर बच्चा टेन मंथ से छोटा है तो नमक ना डालें। अच्छे से मिक्स करेंगे और कुकर का ढक्कन लगाकर चार सीटी आने तक पकाएँगे। जैसे ही कुकर का प्रेशर रिलीज़ हो जाएगा, इसको खोल कर चेक कर लेंगे साबूदाने और सब्ज़ियाँ अच्छे से पक गए हैं या नहीं। इसमें वन फोर्थ स्पून के करीब भुनी हुई मूंगफली का पाउडर ऐड करेंगे। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आप बड़े बच्चों के लिए इसे मैशर से मैश कर लें या छोटे बच्चों के लिए इसे ग्राइंड कर लें। यह टेस्टी और हेल्दी रेसिपी आपके बच्चे को ज़रूर पसंद आएगी।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।